jee main 2022 के एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने वाले इस वीडियो को पूरी ध्यान से देखिएगा। अगर आपने एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर दिया है तब भी इस वीडियो को पूरी ध्यान से देखिएगा, और अगर आप फिल करने वाले हैं तो भी ध्यान से देखिएगा, ठीक है, क्योंकि इस वीडियो में आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन मैं दिया हूं। आप किसी भी कैटेगरी से हो, चाहे तो आप जनरल कैटेगरी से हो या फिर आप ईडब्ल्यूएस से हो, ओबीसी से हो, एससी से हो या फिर एसटी से हो, सभी के लिए यह वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, ठीक है ना। सबसे पहली बात कि एनटीए ने आप सभी को पहले ही अलर्ट कर दिया है कि आपको किसी भी प्रकार की कोई गड़बड़ी नहीं करनी है, ठीक है ना। यहाँ पे देख सकते हैं candidate are requested to fill in the application form very carefully, no correction will be permitted once the application form is submitted, ठीक है। तो यहाँ पे बताई गई है कि आपको एप्लीकेशन फॉर्म केयरफुली फिल करना है, कोई भी अगर प्रॉब्लम आती है आप सभी के एप्लीकेशन फॉर्म में तो आपको करेक्शन का मौका नहीं दिया जाएगा। हालांकि दोस्तों कुछ दिन का मौका तो मिलेगा ही मिलेगा, लेकिन एनटीए आप सभी को सतर्क किया है कि आपको करेक्शन का मौका नहीं मिलेगा। सो आप सभी एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने में किसी भी प्रकार की कोई गड़बड़ी ना करें, ठीक है। तो इसीलिए मैं पार्ट वन वीडियो आप सभी के लेकर के आ गया हूं कैटेगरी सर्टिफिकेट के लिए, ठीक है ना। जिनके पास कैटेगरी सर्टिफिकेट है वो भी इस वीडियो को पूरी ध्यान से देखिएगा, और जिनके पास नहीं है वो भी इस वीडियो को पूरी ध्यान से देखिएगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों बात करते हैं कैटेगरी सर्टिफिकेट का। इसमें भी दो कैटेगरी बनता है। सबसे पहला वो जिनका बन चुका है अभी तक, ठीक है, और दूसरा वो जिनके अभी तक सर्टिफिकेट नहीं बना है, ठीक है। तो इन दोनों के बारे में बात करेंगे, जिनका बना है वो क्या करेंगे और जिनका नहीं बना है वो क्या करेंगे, ठीक है। जिनका बना हुआ है ना उनका चाहिए 1 जनवरी 2022 या फिर 1 जनवरी 2022 का सर्टिफिकेट, ठीक है। यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि general EWS category needs to be uploaded in the online application form of JEE Main 2022 which should have been issued on, यानी कि आफ्टर, ऑन या आफ्टर लिखा हुआ, यानी कि 1 जनवरी 2022 को बनाया हो या फिर 1 जनवरी 2022 के बाद का बना हो। अगर 1 जनवरी 2022 के पहले आपने कोई सर्टिफिकेट बनाया है, जैसे मान के चलिए 30 दिसंबर को आपने कोई सर्टिफिकेट बनाया, ठीक है, यानी कि जो सर्टिफिकेट है उसमें डेट है 30 दिसंबर 2022, तो वो सर्टिफिकेट वैलिड नहीं होगा, ठीक है। वैलिड कौन होगा, जो 1 जनवरी 2022 का बना हुआ है या फिर 1 जनवरी 2022 के बाद का बना हुआ है। वही सेम कैटेगरी ओबीसी में भी है, यानी कि सेम 1 जनवरी 2022 या फिर 1 जनवरी 2022 के बाद का बना हुआ है। लेकिन दोस्तों अब हम बात करते हैं कि जिनका नहीं बना हुआ है, वहीं साथ में बात कर लेते हैं एससी और एसटी। तो एससी और एसटी के सर्टिफिकेट को लेकर बात की गई है कि यहाँ पे as per latest guideline of the government of India, ठीक है, तो आप इसे भी मानकर चलिए 1 जनवरी 2022 से डेडलाइन मानकर चलिए, ठीक है। 1 जनवरी 2022 तक का अगर बना हुआ है, यानी कि 1 जनवरी 2022 को या फिर उसके बाद का बना हुआ है तो आप एप्लीकेशन फॉर्म में डाल दीजिएगा। नहीं बना हुआ है दोस्तों तो मैं आपको बता दूं आप सभी के लिए सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म काम में आ जाएगा। अब देखिए मैं आपको बता दूं सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म आपको कहां पे मिलेगा और ये किस काम में आता है, ठीक है। अगर आपके पास कोई भी सर्टिफिकेट नहीं है तो आप देख सकते हैं इसी ब्राउचर में, ये jee main 2022 का ब्राउचर है, मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे इस ब्राउचर को डाल दिया हूं, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा और साथ ही कमेंट सेक्शन के सबसे टॉप पे, ठीक है। उस टेलीग्राम चैनल को जैसे ही आप ज्वाइन करिएगा उस टेलीग्राम चैनल पे मैं ये ब्राउचर जो है वो अपलोड कर दिया हूँ, ठीक है।
वहां पे आप सभी को इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लेना है। और यहाँ पे जैसे ही आप पेज नंबर 46 पे जाएंगे तो, तो पेज नंबर 46 पे आप सभी को इनकम सर्टिफिकेट का देख सकते हैं, यहाँ पे सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म मिलेगा। इकोनॉमिकल वीकर सेक्शन का सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म ये रहा। उसके बाद आपको किसी भी कैटेगरी का कोई भी डिक्लेरेशन फॉर्म चाहिए दोस्तों, देख सकते हैं यहाँ पे declaration form of L I E U general E W S certificate. उसके बाद आप सभी को ओबीसी का भी मिल जाएगा, आप एस सी एस टी से है उसका भी मिल जाएगा। यहाँ पे देख सकते हैं ओबीसी का ये सर्टिफिकेट है। उसके बाद एस सी एस टी का भी देखिए ये वाला सर्टिफिकेट है। किसी भी आप सर्टिफिकेट को फिल कर सकते हैं और फिल करने के बाद इसे आप सबमिट कर सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करते समय, ठीक है। बस आपको कुछ नहीं करना, आपको इस पीडीएफ को निकाल निकलवा लेना है, ठीक है ना। जो पेज को आपको प्रिंट करवाना है प्रिंट करवा लीजिएगा, जो भी कैटेगरी से आप होंगे। और ये आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएगा, जाकर के डिस्क्रिप्शन में देखिएगा, वहां पे मैं लिंक डाल दिया हूं, ठीक है। तो इसको डाउनलोड करने के बाद उसको आप लोग अच्छी तरीके से फिल करिएगा, साइन वाइन पूरा करवा करके अच्छी तरीके से, और इसको आप सबमिट कर दीजिएगा। अब मुझसे कई लोग कहेंगे कि भैया अगर सर्टिफिकेट नहीं है तो क्या काम चल जाएगा? तो मैं आपको बताऊं, अभी आपके एप्लीकेशन फॉर्म फिल करने में इस सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म से काम चल जाएगा, लेकिन आप लोग इन फ्यूचर बना लीजिएगा, ठीक है ना। क्योंकि एडमिशन के टाइम पे जब जोसा काउंसलिंग होगी ना, तो वहां पे आप सभी के ओरिजिनल सर्टिफिकेट लगेंगे, जैसे कि कास्ट सर्टिफिकेट, उसके अलावा जो भी सर्टिफिकेट रिक्वायरमेंट है वे सभी सर्टिफिकेट आपको ओरिजिनल लगेंगे उस समय, ठीक है। तो एडमिशन के टाइम तक बनवा लीजिएगा। अभी अगर आपके पास नहीं है या फिर 1 जनवरी 2022 के बाद का नहीं है तो आप सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म को फिल करके अपने एप्लीकेशन फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो अगर इंफॉर्मेशन अच्छी लगी होगी तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, बेल आइकन को दबा लीजिएगा और साथ ही टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करके इस वीडियो को डाउनलोड कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।